जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, आज की इस वीडियो में SSC GD के लिए फुल मॉडल पेपर देखेंगे और ये मॉडल पेपर साथियों SSC GD के लिए पहला मॉडल पेपर होगा। अगर आप चाहते हैं साथियों जो आपका एग्जाम होने वाला है SSC GD का दिसंबर 2024 के महीने में, उसमें आप एग्जाम को बहुत आसानी से क्रैक करना चाहते हो तो Target Selection नाम के इस चैनल पर साथियों आज से आपकी तैयारी शुरू हो चुकी है और ये पहला मॉडल पेपर भी है। अगर आप चाहोगे साथियों तो ये डेली मॉडल पेपर आएगा और मेरा मानना है साथियों अगर कुछ दिन, मैं नहीं कहता कि आप बहुत दिन क्लास करो, अगर आप कुछ दिन भी साथियों क्लास करोगे तो आपकी तैयारी में आप एक अलग निखार देखेंगे। आप देखेंगे कि कुछ दिन पहले आपकी तैयारी कितनी थी और कुछ दिन साथियों Target Selection के माध्यम से ये पूरे मॉडल पेपर वाली चारों विषयों वाली साथियों क्लास अगर आप देख लेते हो तो आपकी तैयारी में चार चांद लग जाएंगे महज चंद दिनों में। तो साथियों आज से तैयारी आपकी शुरू होती है। 1000 लाइक्स इसको कंप्लीट कर दीजिएगा साथियों, कल भी आपके लिए इस प्रकार का मॉडल पेपर साथियों मैं लेकर आ जाऊंगा। अगर बात करें साथियों सबसे पहले हिंदी होगी, फिर GK GS होगी, उसके बाद रीजनिंग, फिर मैथ होगी। सब कुछ देखेंगे, पूरे 80 क्वेश्चन देखने की कोशिश करेंगे। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि आग का पर्यायवाची क्या होता है साथियों। देखिए आग का पर्यायवाची आग को कहते हैं अनल कहते हैं, आग को कहते हैं पावक कहते हैं, आग को कहते हैं कृशानु कहते हैं। लेकिन पूछा गया था इनमें से कौन सा आग का पर्यायवाची नहीं है, तो व्योम साथियों नहीं है। आंसर आपका सी के साथ जाएगा। पोखर की अगर बात करें, पोखर आपका एक तद्भव शब्द है, तो पोखर का तत्सम शब्द क्या हो जाएगा? पुष्कर हो जाएगा। आंसर आपका ए के साथ। आंख का नीर ढल जाना यानी कि आंख का पानी ढल जाने का मतलब साथियों क्या होता है? बिल्कुल बेशरम हो जाना, बिल्कुल निर्लज्ज हो जाना। आंसर आपका बी के साथ। अंग अंग टूटने का मतलब साथियों क्या होता है कि बहुत ज्यादा थक जाना एक तरीके से, तो शरीर से अंग अलग हो जाना नहीं, हड्डी टूटना नहीं, शारीरिक विकास होना नहीं। तो मैं कहूंगा साथियों थकावट से बदन में दर्द होता है तो इंसान कहता है अंग अंग टूट गया। प्रतीक्षा की अगर बात करें, इस शब्द में उपसर्ग आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो साथियों प्रतीक्षा की अगर बात करें तो यहां पर क्या हो जाएगी, प्रति जो होगी ना साथियों ये आपका उपसर्ग हो जाएगा एक तरीके से। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है, बताइए। तो प्रभावी का विलोम अप्रभावी भी होगा, निष्प्रभावी भी होगा और प्रभाव शून्य भी होगा, लेकिन अप्रयुक्त नहीं होगा। नहीं होगा तो यही आपका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए 10 जने की लाठी एक जने का बोझ, ये एक लोकोक्ति, और इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? मांग कर खाना नहीं, सबकी सेवा व्यर्थ करने वाला नहीं, दूसरों के भरोसे रहने वाला भी नहीं, सहयोग से काम आसानी से होना, ये इस लोकोक्ति का बिल्कुल सही अर्थ हो जाएगा। थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा, इसको हम लोग मिताहारी कहते हैं। क्या कहते हैं? मिताहारी कहते हैं। उत्पादक जमीन के लिए एक शब्द क्या होगा साथियों बताइए। यानी कि जो उत्पादक जमीन होती ना उसको तो उर्वर कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? उर्वर कह सकते हैं। आंसर आपका डी के साथ। विनय और व्यंग उपहास को व्यक्त करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, आप लोग ध्यान रखेंगे। तत्सम से तद्भव बने सही शब्द युग्म खोजिए साथियों, बताइए। तो देखिए यहाँ पर अगर बात करें घट और घड़ा, घट आपका तत्सम शब्द हो जाएगा और घड़ा उसी का तद्भव हो जाएगा, ये तो बिल्कुल सही है। राख का रक्षा नहीं होता है, धन्या धनी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। तो कुल मिला के राइट आंसर आपका अगर हो ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। अश्लील की अगर बात करें, अश्लील का विलोम क्या होता है? तो अश्लील का विलोम तो साथियों श्लील होता है। राइट आंसर आपका ए के साथ। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य बताइए कौन सा है। यहाँ गन्ने का ताजा रस बिकता है, यहाँ ताजे गन्ने का रस बिकता, देखिए ताजा गन्ना नहीं कह सकते, गन्ना कभी ताजा नहीं होता है, ताजे गन्ने गलत, ताजा गन्ना गलत। तो कुल मिला के साथ यहाँ गन्ने का ताजा रस बिकता है, ये आपका वाक्य बिल्कुल शुद्ध हो जाएगा। वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य के खंडों को जोड़ते हैं उनको साथियों क्या कहा जाता है? तो वो तो समुच्चय बोधक शब्द कहलाए जाते हैं। आंसर आपका डी के साथ। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए, यानी कि जिसकी वर्तनी बिल्कुल सही नहीं है। तो यहाँ पर उल्लंघन भी सही लिखा है, मनोरथ भी सही लिखा है, उज्जवल सत्य गलत है, उज्जवल नहीं होता उज्जवल होता है, दो बार आधा आधा जाएगा। उसके बाद देखिए इनमें से अनुग्रह शब्द का विलोम आपसे पूछा जा रहा है, तो अनुग्रह का साथियों विग्रह होता है, विलोम क्या होता है? विग्रह होता है। उसके बाद देखिए रचना की दृष्टि से क्रिया के भेद होते हैं, तो क्रिया के साथियों दो भेद होते हैं, आंसर आपका बी के साथ। किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है बताइए। तो यहाँ पर अगर देखिए ऋषि सही है, संध्या सही है, संस्कार सही है, अगर सन्यासी गलत है, कैसे गलत? अगर यहाँ पर एक अंक की बिंदी आ जाती या दो बार ना आ जाता कुल मिला के साथियों तो वो सन्यासी आपका बिल्कुल सही हो जाता। उसके बाद अधोलिखित में कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, ये आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है। देखिए अधोलिखित मतलब जो नीचे शब्द लिखे हैं उसमें कौन सा तत्सम नहीं है। ये तो आपका तत्सम है, तत्कर तत्सम होता है, ध्यान भी आपका तत्सम होता है, बोध भी आपका तत्सम होता है, लेकिन हाथ की अगर बात करें तो ये एक साथियों तद्भव शब्द है। कैसा शब्द है? ये आपका एक तद्भव शब्द है, तो आंसर आपका डी के साथ जाएगा। जिसकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हो साथियों उसको क्या कहा जाता है? तो उसको अजानुबाहु कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? अजानुबाहु कहा जाता है। आंसर आपका ए के साथ। तो आपने साथियों 20 क्वेश्चन देखे हिंदी के, अब आप 20 क्वेश्चन देखेंगे सामान्य ज्ञान के, उसके बाद 20 क्वेश्चन रीजनिंग के और 20 क्वेश्चन मैथ के। पूरे मॉडल पेपर में से देखिएगा कितने क्वेश्चन आपके बिल्कुल सही जा रहे हैं। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। वस्तु और सेवा कर को कब लागू किया गया? 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया। ट्विटर सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट की स्थापना साथियों कब की गई? तो 2006 में की गई। ये सभी के सभी क्वेश्चन एकदम टॉप लेवल के हैं और आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए Indira Gandhi a life in nature पुस्तक के लेखक कौन है? तो जयराम रमेश हैं, इनका भी नाम आप लोग ध्यान रखेंगे। जल संरक्षण के लिए क्या करना चाहिए? तो नदियों पर बांध बनाना चाहिए, बिल्कुल। जल के दुरुपयोग को रोकना चाहिए, बिल्कुल। वर्षा के जल का संचय करना चाहिए, बिल्कुल। इन सभी को लागू करना चाहिए, बिल्कुल साथियों। ये सभी विकल्प आपके सही हो जाएंगे। उसके बाद देखिए विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो 5 जून को मनाया जाता है, आप सभी लोग जानते हैं। स्त्रियों की दशा में सुधार न होने तक विश्व के कल्याण का कोई मार्ग नहीं है, ये बात किसने कही थी? ये कथन तो साथियों स्वामी विवेकानंद जी का है, इसलिए राइट आंसर आपका बी के साथ जाएगा। किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियों के बारे में बताया गया है? तो जूनागढ़ अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियों के बारे में बताया गया है। प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किनके बीच स्थित है? तो ये तो सिंधु और झेलम के बीच स्थित है, जो तक्षशिला नगर है। उसके बाद देखिए मौर्यकाल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था, तो साथियों तक्षशिला था। क्या था? तक्षशिला था। आंसर आपका सी के साथ। साथियों अभी जब मैथ के और रीजनिंग के क्वेश्चंस आपके सामने खुलेंगे ना, तब आपको बहुत मजा आने वाला है और बहुत बढ़िया बढ़िया साथियों आज के इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन लिए हैं। मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक के लेखक कौन है साथियों बताइए? तो ये कौन है? ये विशाख दत्त है। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण साथियों कहां पर हुआ था? तो कहां पर हुआ था? ये तो कुशीनगर में हुआ था महात्मा बुद्ध का परिनिर्वाण। उसके बाद देखिए गुलाम वंश के प्रथम शासक कौन थे? तो गुलाम वंश के प्रथम शासक साथियों कुतुबुद्दीन ऐबक थे। आंसर आपका ए के साथ। राष्ट्रीय कांग्रेस से पहले सबसे प्रमुख संस्था साथियों कौन सी थी? तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान रखेंगे। कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है बताइए? तो ये भी है, ये भी है, पोटेशियम नाइट्रेट भी है, लेकिन सोडियम सल्फेट नहीं है, नहीं है तो यही आपका राइट आंसर है। प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है एग्जाम में पूछा जाता है, तो पॉलीथिलीन की अगर बात करें, पॉलीथिलीन गैस साथियों प्लास्टिक से ही उत्पन्न होती है। फॉरवर्ड ब्लॉक के साथियों संस्थापक कौन थे? तो सुभाष चंद्र बोस। अगर आपने उत्तर चयन किया है तो बिल्कुल सही किया। शिक्षा में सुधार के लिए ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग साथियों कब गठित किया था? तो कब गठित किया था? 1917 में गठित किया था, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राजीव गांधी राष्ट्रीय युवा विकास संस्थान से कौन से, यानी कि ये कौन से राज्य में है? तो ये कहां पर है साथियों? ये तो तमिलनाडु में स्थित है राजीव गांधी राष्ट्रीय युवा विकास संस्थान। उसके बाद देखिए भारत के निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? तो अगर बात करें साथियों ये भी प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, तो चेन्नई की अगर बात करें ये साथियों प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, नहीं है तो यही आपका राइट आंसर है। अब देखिए साथियों आपके सामने यहाँ पर रीजनिंग के और मैथ के साथियों क्वेश्चन शुरू हो चुके हैं। तो रीजनिंग का साथियों पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। देखिए अगर आप साथियों वाकई SSC GD में क्या SSC GD में साथियों सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपकी ट्रिक जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, आपको ये मालूम होना चाहिए कि रीजनिंग में आपको पूरे नंबर लाना है। उसी प्रकार साथियों हिंदी में भी आपको पूरे नंबर लाना है और जब हम बात करते हैं साथियों मैथ की तो मैथ में भी आपको पूरे नंबर लाना है। यानी कि अगर इनमें से साथियों इनके अगर बात करें तो 60 क्वेश्चन आएंगे और 60 क्वेश्चन में से कुछ नहीं कुछ नहीं अगर आप 55 भी कर देते हो साथियों, और ये समझ लीजिए अगर आप Target Selection के इस चैनल से तैयारी करोगे तो 60/60 का टारगेट साथियों लेकर चलेंगे।
यहाँ पर अगर 60 आपके आ गए और बाकी जीएस में अगर कुछ नहीं कुछ नहीं आपने 10 भी स्कोर कर दिया तो ये 70 साथियों हो गए। अब फिर किसी भी जोन से आप फॉर्म भर दो, कहीं से भी भर दो, अगर 80 प्रश्नों में से साथियों 70 आपका स्कोर हो जाता है तो मेरा मानना है सिलेक्शन से आपको कोई रोक नहीं सकता है और लिस्ट में सबसे ऊपर नाम आपका ही होगा। चलिए तो अब हम लोग साथियों बढ़ते हैं इस प्रश्न की तरफ कि वो आरेख आपको चुनना है जो शिक्षित लोगों, बेरोजगार लोगों और अध्यापकों के बीच साथियों सही संबंध का निरूपण करता है। देखिए मान लीजिए क्या हो जाएंगे, ये शिक्षित लोग हो जाएंगे। अब देखिए जो अध्यापक हैं वो शिक्षित लोगों के अंतर्गत ही आएंगे, तो कुछ ऐसा बनेगा। बेरोजगार लोगों की अगर बात करें तो साथियों मान सकते हैं कि कुछ बेरोजगार लोग जो होंगे, ये बेरोजगार लोग का है, ये कुछ बेरोजगार जो होंगे वो कुछ शिक्षित भी होते हैं और कुछ शिक्षित भी होते हैं और कुछ बेरोजगार होते हैं जो अनपढ़ होते हैं, नहीं शिक्षित होते हैं। तो कुल मिला के साथियों कुछ इस प्रकार का डायग्राम आपको कौन से ऑप्शन में नजर आ रहा है, ऐसा तो साथियों आपको ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है। ये तो मैंने पॉइंट रख दिया था, कुल मिला के ये जो देखिए छोटा सा है वो ये मैंने यहाँ पर बनाया है। तो आंसर अगर आपका ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि कथन आपके सामने लिखा हुआ है कि बाह्य स्रोतों से प्राप्त खुशी क्षणिक होती है, मतलब थोड़ी देर की होती है, चिरस्थायी खुशी अपने भीतर से ही आती है। बात तो बिल्कुल सही है। यहाँ पर अगर बात करें साथियों, कोई भी व्यक्ति बाहर की खुशी को अनुभव नहीं कर सकता। ऐसा क्या भाई कोई भी व्यक्ति बाहर की खुशी को अनुभव नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकता है, तो ये तो गलत हो जाएगा। सिनेमा से मिलने वाली खुशी चिरस्थायी नहीं होती, बिल्कुल साथियों चिरस्थायी नहीं होती, वो क्षणिक होती है, थोड़ी देर की होती है। तो दूसरा वाला तो सही है लेकिन पहला वाला गलत है। तो ऐसा कहाँ लिखा है कि दूसरा वाला सही है? ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए संपादक का संबंध जैसा जैसे पत्रिका से है साथियों वैसे ही क्या उपन्यास का संबंध लेखक से होगा, क्या कविता का संबंध कवि से होगा, कुर्सी का संबंध क्या बढ़ई से होगा, या निर्देशक का संबंध फिल्म से होगा। तो यहाँ पर साथियों अगर बात करें, देखिए जैसे संपादक पत्रिका का संबंध है साथियों वैसे ही निर्देशक एक तरीके से फिल्म को तैयार करता है, संपादक पत्रिका को तैयार करता है। तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है साथियों, यहां पर देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है। देखिए ए डी बी सी और डब्ल्यू जेड एक्स वाई है, तो आपको बताना है कि जैसे इसका इसका संबंध वैसे आपको बताना है ई एच एफ जी का संबंध किससे, ए से, बी से, सी से या डी से। अब यहां पर साथियों सबसे पहले आप अगर बात करें, देखिए ये एक पर होता है, ये चार पर होता है, ये दो पर होता है, ये साथियों तीन पर होता है। उसी प्रकार ये आपका तेईस पर होता है, ठीक है ना, ये आपका छब्बीस पर होता है और ये आपका साथियों एक तरीके से अगर बात करें चौबीस पर होता है और ये आपका पच्चीस पर होता है। यहां पर अगर साथियों बहुत ध्यान से देखेंगे तो यहां पर देखिए ए डी ए, ठीक है, यहाँ पर बी सी आया है और यहाँ पर एक्स वाई आया है, यानी कि डायरेक्ट डायरेक्ट आगे। लेकिन देखिए क्या कुछ ऐसे मामला बन सकता है, ए से कितना बड़ा है जेड हो, डब्ल्यू हो जाए, डी से कितना बड़ा है जेड हो जाए, बी से कितना, तो ये मामला नहीं बनेगा, यानी कि ये लॉजिक नहीं लगेगा। यहाँ पर साथियों देखिए जो लॉजिक मुझे लग रहा है ना वो अपोजिट लेटर का लग रहा है। जैसे कि अगर हम इसके ऊपर लिख दें ए डी बी सी, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ए का अपोजिट लेटर जेड होता है, डी का अपोजिट लेटर डब्ल्यू होता है, बी का अपोजिट लेटर वाई होता है और सी का अपोजिट लेटर एक्स होता है। देखिए आपको दो चीजें मालूम होना चाहिए। पहली चीज तो ये मालूम होना चाहिए कि लेटर पोजीशन यानी कि ए की ए की पोजीशन एक पर, सी बी की पोजीशन दो पर, सी की पोजीशन तीन पर, डी की पोजीशन चार पर। और दूसरी बात आपको मालूम होना चाहिए कि ए का अपोजिट लेटर जो होता है वो जेड होता है, उसी प्रकार बी का जो होता है साथियों वो वाई होता है, सी का क्या होता है साथियों आपका एक्स होता है, डी का क्या होता है डब्ल्यू होता है। ये चीज़ें भी आपको मालूम होना चाहिए। तो यहाँ पर भी अब इसका उल्टा ही करेंगे। अब जैसे कि अगर जब हम बात करते हैं साथियों कि एच का अपोजिट लेटर क्या होता है तो एस होता है, ई का अपोजिट लेटर क्या होता है तो वी होता है, उसी प्रकार जी का अपोजिट लेटर क्या होता है तो टी होता है, और साथियों यहाँ पर अगर बात करें एफ का क्या होता है तो यू होता है। तो यहाँ पर अगर बात करें एस वी टी यू कहाँ पर लिखा हुआ है, ये तो ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए कि एक का संबंध, साथियों मैंने यहाँ पर आपको बिल्कुल शून्य से उठाया है। कहाँ से उठाया है? मैंने आपको साथियों शून्य से उठाया है और मैं आपको साथियों कहां पर पहुंचा दूंगा, बिल्कुल एक तरीके से अगर बात करते हैं ना, शून्य से उठा के साथियों शिखर तक आपको पहुंचा दूंगा। क्या शिखर तक आपको साथियों पहुंचा दूंगा। बिल्कुल बेसिक से तैयारी शुरू की है और जिसने अभी तैयारी शुरू की है साथियों वो भी इस क्लास से अगर पढ़ेगा तो बहुत आसानी से एग्जाम को क्रैक कर डालेगा। यहाँ पर एक से साथियों छत्तीस हुआ है तो यहाँ पर दो से क्या होगा, देखिए अगर बात करें साथियों <clears throat> ये एक है और इसमें हमने कितना बढ़ा दिया, अगर हम इसमें पाँच बढ़ा दें तो ये नंबर हो जाएगा छः, तो ये क्या है, ये छः का स्क्वायर है। उसी प्रकार ये दो है, इसमें भी अगर साथियों हम बढ़ा दें पाँच तो ये हो जाएगा सात, तो ये सात का स्क्वायर होना चाहिए यानी कि उनचास आना चाहिए, और अगर ऑप्शन में उनचास है तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल साथियों ऑप्शन में उनचास है, ऑप्शन नंबर बी में। उसके बाद देखिए साथियों डी ई जैसे कि यहाँ पर दस लिखा गया है, उसी प्रकार एच आई को साथियों क्या लिखा जा सकता है, देखिए ये होता है चार पर और ये होता है पाँच पर, उसी प्रकार ये होता है साथियों आठ पर और ये होता है नौ पर, चार और ये तो नौ हो रहा है, एक बढ़ा दिया गया। उसी प्रकार ये सत्रह हो रहा है कि अट्ठारह ऑप्शन में है तो नहीं है। दूसरी अगर बात करें इन दोनों की अगर बात करें साथियों गुणा कराए चार पंजे कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा, ये बीस का आधा है। उसी प्रकार इसकी साथियों गुणा कराए अट्ठोटू चौंसठ आठ नहीं बहत्तर, अगर हम साथियों इसको आधा करें तो इसका आधा छत्तीस होता है। क्या छत्तीस ऑप्शन में है तो बिल्कुल साथियों छत्तीस ऑप्शन में ऑप्शन नंबर सी में है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये सवाल साथियों आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करते हैं ये वाले में जितने भी लेटर हैं ये सब कौन है, ये लेटर एक तरीके से कौन है, ये स्कूल के बच्चे, यानी कि ए भी स्कूल का बच्चा, मैं इसको जूम कर देता हूँ आपके लिए, यानी कि ए भी साथियों स्कूल का बच्चा है, बी भी स्कूल का बच्चा है। अच्छा बी की बात करें, बी बी कलाकार वाले में भी तो आ रहा है, तो बी कलाकार भी है और स्कूल का बच्चा भी है। डी क्या, डी का अगर बात करें, डी आपका स्कूल का बच्चा तो है, उसके अलावा गायक भी है, और साथियों गायक भी है, गायक है और कुछ नहीं है। जी की अगर बात करें ये सिर्फ गायक है, और सी की अगर बात करते हैं तो ये कलाकार भी है, स्कूल का बच्चा भी है, गायक भी है। और एफ की बात करिए सिर्फ कलाकार है। तो अब देखिए साथियों सवाल आपसे क्या क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है, देखेंगे और बताएंगे साथियों सही जवाब आपका क्या होगा। चलिए सवाल आपसे साथियों जो किया गया है वो ये किया गया है कि आरेख में विद्यार्थी, कलाकार, गायक दिखाए गए। बिल्कुल आरेख का अध्ययन कीजिए और उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जो उन विद्यार्थियों को दर्शाता है। क्या साथियों, उन विद्यार्थियों का मतलब क्या है? विद्यार्थियों का मतलब स्कूल के बच्चे हैं, जो उन स्कूल के बच्चों को दर्शाता है जो सिर्फ कलाकार हैं परंतु गायक नहीं है। मतलब गायक नहीं होना चाहिए साथियों, क्या गायक नहीं होना चाहिए। फिर से मैं जूम कर देता हूं, ठीक है, गायक नहीं होना चाहिए, स्कूल के बच्चे होना चाहिए और कलाकार होना चाहिए। तो मुझे तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर बी एक ऐसा ऑप्शन नज़र आ रहा है, लेटर नज़र आ रहा है जो स्कूल का बच्चा भी है, जो कलाकार भी है, लेकिन गायक वाले सेक्शन में नहीं आया है। तो बी ही साथियों आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखिए साथियों कौन से ऑप्शन में है, लेटर बी है, तो ऑप्शन नंबर बी में ही साथियों लेटर बी है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। चलिए देखिए यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं कि राजू उत्तर पश्चिम दिशा में दो किलोमीटर जाता है। सबसे पहले मैं आपको इसका बेसिक बता देता हूं। मान लीजिए आप यहाँ पर बैठे तो आपके ऊपर वाली दिशा क्या कहलाएगी, उत्तर कहलाएगी। इधर वाली दिशा साथियों आपकी पूर्व कहलाएगी, और ये वाली दिशा क्या कहलाएगी साथियों, दक्षिण कहलाएगी, और ये वाली दिशा क्या कहलाएगी साथियों, पश्चिम कहलाएगी। ये बात आपको मालूम होना है। अगर आपसे कहा जाए उत्तर पश्चिम की तरफ चलिए तो आपको इस तरफ चलना है, अगर आपसे कहा जाए दक्षिण पश्चिम की तरफ चलिए तो आपको इस तरफ चलना है। पहली बात। दूसरी बात आप लोग ध्यान रखेंगे, आपका जो सीधा हाथ होता है ना साथियों, सीधा हाथ, यही आपका साथियों दायां हाथ होता है। दूसरी बात, जो आपका साथियों उल्टा हाथ होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग सीधा उल्टा हाथ तो मालूम है उनको, साथियों दायां बायां नहीं मालूम, तो वो आपका बायां हाथ कहलाया जाता है। तो इसको हटा देता हूं साथियों मैं। अब हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। राजू उत्तर पश्चिम दिशा में दो किलोमीटर चलता है। तो अगर साथियों बात करें उत्तर पश्चिम दिशा किधर होगी, मान लीजिए साथियों आप यहाँ पर है, आपका उत्तर ये था और पश्चिम ये था, यानी कि आप इस तरफ चले और इस तरफ चले साथियों दो किलोमीटर आप चले। चलिए थोड़ा सा स्पेस से मैं बना लेता हूं यहाँ पर।
यानी कि आप यहाँ पर है साथियों, आप इधर चले, किधर कितना चले, दो किलोमीटर चले, वहाँ से 90 डिग्री दक्षिणावर्त घूमे। देखिए दक्षिणावर्त कभी भी कहेगा 90 डिग्री दक्षिणावर्त घूमे, 180 डिग्री दक्षिणावर्त घूमे, तो इसका मतलब ये होता है क्लॉकवाइज, यानी कि आप अगर इधर है तो आपको ऐसे चलना है, इस तरफ चलना है, क्लॉकवाइज ये होता है दक्षिणावर्त। अगर आपसे कहा जाए वामावर्त आप चलिए तो वामावर्त होता है साथियों एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि घड़ी की सुइयां ऐसे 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 जाती है ना, आपको ऐसे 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 चलना है, इस तरफ से चलना है, ऐसे करके चलना है। चलिए अब साथियों देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, दो किलोमीटर चला दिया हमने इसको पश्चिम और उत्तर में। उसके बाद कहा गया है कि 90 डिग्री दक्षिणावर्त घूमिए। मान 90 क्या होता है, मान लीजिए आप जब इधर जा रहे हैं तो 90 डिग्री कहा जाए आप एकदम इधर मुड़ जाएंगे, तो 90, ठीक है, 90 डिग्री घूमा और दो किलोमीटर चला, ठीक है भाई दो किलोमीटर हमने इसको चला दिया। उसके बाद कहा है फिर वहां से फिर से 90 डिग्री घूमा दक्षिणावर्त, फिर से हमने इसको 90 डिग्री चला दिया और दो किलोमीटर चला है, दो किलोमीटर चला दिया। तब वो अपनी आरंभिक अवस्था से कितनी दूर होगा साथियों, यानी कि यहाँ से वो कितनी दूर होगा। देखिए जब ये दो किलोमीटर की दूरी है तो ये भी दो किलोमीटर की दूरी होगी और आंसर आपका जो जाएगा वो दो किलोमीटर के साथ जाएगा। लेकिन पूछा क्या गया देखिए, तब वह अपनी आरंभिक अवस्था से किस दिशा में, अच्छा दिशा पूछी जा रही है, आरंभिक अवस्था उसकी ये थी और अभी वो है यहाँ पर, यानी कि अगर इधर से देखोगे तो ये कौन सी दिशा कहलाएगी, तो ये तो साथियों मैंने आपको बताया था पूरब दिशा होती है और ये आपके उत्तर दिशा होती है और ये बीच का आपसे साथियों कुल मिला के पूछा जा रहा है, तो ये कौन सी उत्तर पूरब साथियों आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी में है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर अगर बात करें, कथन आपके सामने है, कथन में कहा जा रहा है कि क्या फिल्मों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा देना चाहिए, क्या फिल्मों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा देना चाहिए। तो एक कह रहे हैं कि हाँ भैया ये हमारे सांस्कृतिक नैतिक मूल्य को नष्ट कर रही है। देखिए ऐसा नहीं है, एक दो फिल्मों को अगर छोड़ के बाकी को देखा जाए तो फिल्में नैतिक, सामाजिक नैतिक मूल्यों को नष्ट नहीं कर रही, तो ये गलत हो जाएगा। कहने के फिल्मों पर पूरी तरह से प्रतिबंध नहीं लगा देना चाहिए क्योंकि नहीं, ये हमारे मनोरंजन का एकमात्र बढ़िया साधन। देखिए अगर ये लिखा होता है कि हमारे मनोरंजन का बढ़िया साधन है तो हम इसको सही कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ एकमात्र साधन है, मतलब क्या मनोरंजन का और कोई साधन नहीं है, सिर्फ यही है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से साथियों ना तो एक ना तो दो तर्क प्रबल है, ऐसा कहाँ पर लिखा हुआ है, ऐसा आपका ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए कि एक घड़ी हमेशा क्या दिखाती है, घंटा, मिनट, सेकंड या समय। तो देखिए घड़ी है ना साथियों, तो समय आपको जरूर दिखाएगी साथियों। कुल मिला के अगर एक घड़ी हमेशा दर्शाती है, समय दर्शाएगी।
एक पंक्ति में बैठे एक पैनल के छह सदस्य, यानी कि एक पंक्ति में साथियों छह सदस्य बैठे हैं। तो सबसे पहले एक काम कीजिए, एक पंक्ति बना लीजिए और छह लोगों के बैठने की जगह बना लीजिए। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये आपके छह हो जाते हैं साथियों। कहा गया है, क्या कहा गया है साथियों, छह सदस्य बैठे हैं। इसमें से अगर बात करें जो क्यू के बाईं ओर बैठा है वो एक्स बैठा है, यानी कि एक्स क्यू के बाईं ओर बैठा है। तो मान लीजिए क्यू यहाँ पर है साथियों, तो क्यू के बाईं ओर कौन बैठा है, एक्स बैठा है, तो एक्स बैठा दिया। किंतु पी के दाईं ओर बैठा है, तो साथियों पी के दाईं ओर यानी कि एक्स जो बैठा है ये क्यू के बाईं ओर है और पी के दाईं ओर है। कहा जा रहा है कि क्यू के दाईं ओर वाई है, क्यू के दाईं ओर वाई है किंतु जेड के बाईं ओर है, यानी कि जेड के बाईं ओर है। उसके बाद कहा गया है कि आर के बाईं ओर, आर के बाईं ओर जेड है, तो आर कहां पर है, आर कहां पर है साथियों, आर के बाईं ओर जेड है। आर अगर हम यहां पर बनाएं तो आर के बाईं ओर जेड हो जाता है, बिल्कुल हो जाता है। छोरों के छोरों पर कौन कौन बैठे हैं, यानी कि छोरों पर एक तो साथियों पी बैठा हुआ है और एक आर बैठा हुआ है, तो क्या पी आर आपका सही जवाब होगा? बिल्कुल साथियों पी आर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। आंसर जिनका भी ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर साथियों आपसे पूछा जो जा रहा है वो पूछा आपसे ये जा रहा है कि C P O T top माँ का मतलब हो जाएगा उषा इज प्लेइंग कार्ड्स, और कॉप जा की माँ का मतलब हो जाएगा आशा इज प्लेइंग टेनिस, और टॉप से और कॉप का अर्थ हो जाएगा कार्ड्स एंड टेनिस। तो आपको बताना है कि आशा का कोड साथियों क्या होगा। अब देख लीजिए कि आशा का कोड आशा कहां पर लिखा हुआ है, उषा इज प्लेइंग कार्ड्स यहां पर नहीं है, आशा इज प्लेइंग टेनिस यानी कि आशा यहां पर है, और इस सब का कोड क्या है, इन सब का कोड साथियों ये है, यानी कि आशा का कोड या तो साथियों कॉप होगा या जा होगा या क्या की होगा या माँ होगा। लेकिन उससे पहले इसको मालूम करने से पहले हमें इज का कोड मालूम होना चाहिए, प्लेइंग का कोड मालूम होना चाहिए, टेनिस का कोड मालूम होना चाहिए, किसका किसका साथियों इज का और आपका प्लेइंग का और साथियों टेनिस का। चलिए तो साथियों जब बात करते इज और कहां पर एक बार देख लीजिए। देखिए इज प्लेइंग है ना, इज प्लेइंग, तो इज प्लेइंग यहां पर भी है और इज प्लेइंग यहां पर भी है, तो साथियों कुछ इसमें, इसमें और इसमें कुछ मैचिंग कर रहा होगा। क्या मैचिंग कर रहा है साथियों देख लीजिए। एक तो अगर बात करते हैं एम ए मैचिंग कर रहा है, एम ए मैचिंग कर रहा है और की मैचिंग कर रहा है, यानी कि साथियों इज प्लेइंग इन दोनों के मतलब क्या हो जाएंगे, की, के आई और एम ए हो जाएंगे। अब मुझे नहीं पता कि की आई इज का है या प्लेइंग का है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर से जो है ये कट जाएंगे, यानी कि आशा का कोड ये नहीं हो सकता और साथियों आपका ये नहीं हो सकता कोड। अब कॉप होगा या जा होगा। अब आप एक काम कर लीजिए, क्या टेनिस का कोड और निकाल लीजिए। तो टेनिस का कोड कहां पर आपको मिलेगा, देखिए टेनिस की अगर बात करें तो टेनिस यहां पर है, तो अब देखिए इसमें और इसमें कुछ सेम हो रहा होगा, तो कॉप यहाँ पर भी है, कॉप यहाँ पर भी है, यानी कि मैं कहूँगा कि साथियों कॉप भी आंसर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि कॉप तो टेनिस का कोड हो जाएगा। अब बचा क्या साथियों? अब आपका बचा आशा और यहाँ पर बचा जे ए। क्या बचा साथियों? जे ए बचा। तो अगर बात करें कि आशा का कोड क्या हो जाएगा तो जे ए हो जाएगा, और जे ए ऑप्शन में कहाँ पर है तो option number option number C वाले में, सी नहीं बल्कि डी वाले में। तो यही आपका साथियों बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर अगर बात करें, देखिए इसमें से ऐसा हो सकता है कि कोई तीन शब्द तो इससे बन सकते हैं और एक शब्द इससे नहीं बन सकता है। तो देख लेते हैं साथियों कौन सा नहीं बन सकता है। देखिए E N T R E यहाँ पर लिखा हुआ है, तो देखिए ये बन सकता है या नहीं। तो ई कहाँ गया? ई ये हो गया, एन ये हो गया, ठीक है ना, और टी आपका ये हो गया, आर ये हो गया, E N T R E हो गया ना, ठीक है। अच्छा ये यहाँ पर दो बार ई है, यहाँ पर तो कुल मिला के एक ही बार ई है, तो ये नहीं बन सकता, ठीक है ना। ये बन सकता है, नहीं बन सकता, देख लेते हैं। टी आर आई, तो टी आपका ये हो गया, आर आपका ये हो गया, आई आपका ये हो गया, ए एन और ए आपका ये हो गया, एन आपका साथियों ये हो गया, A N G L E, G आपका ये हो गया, एल आपका ये हो गया, और ई कहाँ पर है साथियों? ई कहाँ पर? अच्छा यहाँ पर एक ही ई की जरूरत थी ना, तो एक ही ई हो जाए, मतलब ये वाला तो बन जाएगा। यानी कि मैं कहूँ अगर साथियों कि ये वाला नहीं बन रहा है, ये वाला बन रहा है। अब देखिए क्योंकि अभी मुझे भी नहीं पता है कि इसमें क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पर वैसे सही तरीके से लिखा होना चाहिए था, कोई दिक्कत नहीं। आर ई एल ए, तो आर ये हो गया आपका, ई आपका ये हो गया, एल आपका ये हो गया, ए ये हो गया, T I N G, T ये हो गया, आई ये हो गया, एन ये हो गया, जी ये हो गया, तो ये वाला बन सकता है। तो हो सकता हो ये वाला भी बन सकता हो, देख लीजिएगा आप। यानी कि इसमें ये पूछा गया था कि कौन सा नहीं बन सकता, तो ऑप्शन नंबर ए वाला शब्द नहीं बन सकता और यही आपका सही जवाब हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए साथियों, अब यहाँ पर हमको देखना है कि कौन कौन से ऑप्शन बन सकते हैं और कौन कौन से ऑप्शन नहीं बन सकते हैं। तो सबसे पहले वाले की अगर बात करते हैं, आर ई पी लिखा हुआ है साथियों, तो आर ये हो गया, उसके अलावा ई ये हो गया और आपका पी ये हो गया। उसके बाद लिखा है आर ई एस लिखा हुआ है, तो आर साथियों ये हो गया, उसके बाद ई आपका ये हो गया और एस किधर गया, एस किधर गया साथियों, एस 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 यहाँ पर नहीं है, तो मैं कह सकता हूँ ये वाला नहीं बन सकता है। तो पहला वाला साथियों नहीं बन सकता है, ठीक है। दूसरा वाला देखते हैं एक बार कि आर ई पी लिखा हुआ है साथियों, तो आर ई पी कहा गया, आर ये हो गया, ई ये हो गया साथियों और पी आपका ये हो गया। चलिए उसके बाद आर ओ, फिर से आर आ गया, फिर से आर ओ आ गया और ओ आ गया साथियों। उसके अलावा ए सी एच आ गया, ए ये हो गया, सी एच आपका ये हो गया, यानी कि ये वाला बन सकता है। इस वाले को देखिए साथियों, पी एच ए एन, तो पी कहाँ पर क्या आपका, पी आपका ये है और उसके अलावा साथियों एच आपका ये है, ए आपका ये है और एन किधर गया, एन आपका ये है और टी ओ एम टी ये हो गया, ओ ये हो गया, एम किधर गया, एम आपका ये हो गया, तो ये वाला भी बन सकता है। तो कुल मिला के अगर बात करें, देखिए ये वाला भी बन जाएगा मेरे हिसाब से सी ई एम, तो सी किधर गया, ये हो गया, ई ये हो गया, एम ये हो गया, उसके बाद ई एन टी ये हो गया। तो मैं कह सकता हूँ साथियों जो ऑप्शन नंबर ए में साथियों वर्ड्स है ये नहीं बन सकता इन लेटर्स की मदद से, बाकी नीचे तीनों वाले बन सकते हैं।
और जो इसमें से साथियों ये नहीं बन सकता ना, ये सारे बन सकते हो, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। यहाँ पर अगर बात करें एफ जी एच टी है, उसके बाद यानी कि जैसे इससे जो है ना ये लेटर्स बनाए गए हैं ओ पी क्यू आर, वैसे ही बी सी डी ई से कौन से लेटर बनाए जा सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए वाले, बी वाले, सी वाले या साथियों डी वाले। तो देखते हैं साथियों, सबसे पहले लेटर पोजीशन आपको साथियों मालूम होना चाहिए कि ये छः पर होता है, ये सात पर होता है, ये आठ पर होता है, ये साथियों बीस पर होता है। उसके अलावा अगर बात करें ओ पंद्रह पर होता है साथियों, ये सोलह पर होता है, ये सत्रह पर होता है, ये आपका अट्ठारह पर होता है। चलिए उसी प्रकार अगर बात करें यहाँ पर तो ये आपका दो पर होता है, ये तीन पर होता है, ये चार पर होता है, ये पाँच पर आपका होता है, ये आपको यहाँ पर साथियों कुल मिलाकर दिख रहा होगा। चलिए देखिए यहाँ पर एक दिक्कत साथियों ये है कि ये आई है एक तरीके से, ये आई है तो आई यहाँ पर पता क्या आएगा, यहाँ पर साथियों नौ आएगा। अब यहाँ पर देखिए लगातार नंबर हैं, कैसे लगातार, छः सात आठ नौ पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह दो तीन चार पाँच। बस हमें देखना यह है कि इससे ये कितने नंबर आगे है, वही नंबर हम यहाँ से यहाँ आगे कर देंगे और लगातार हम लेटर को लिख देंगे यहाँ पर। तो ये नौ है, ये नौ पर होता है, ये पंद्रह पर होता है, यानी कि छः बढ़ाया गया तो यहाँ पर भी जब साथियों कितना बढ़ेगा, जब छः बढ़ेगा तो ग्यारह आ जाएगा, यानी कि ग्यारह बारह तेरह चौदह लगातार नंबर आ जाएंगे। और ग्यारह पर होता है के, और फिर होता है एल, फिर होता है एम और फिर होता है एम। तो साथियों के एल एम एन के ऑप्शन के, के कहीं पर लिखा हुआ है, कहाँ पर लिखा हुआ है साथियों, ये तो ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए साथियों नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि सत्रह का संबंध चौसठ, सत्रह का संबंध साठ से है, तो बीस का संबंध साथियों किससे होगा बताइए। देखिए अगर सत्रह को जब हम साठ बनाना चाहें तो अगर सत्रह की गुणा तीन से कराना चाहें तो सत्रह कम सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जब हम नौ प्लस कर देंगे तो ये नंबर बन जाएगा साठ। उसी प्रकार से इसकी गुणा भी तीन से कराएंगे कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। और जब इसमें साथियों जैसे यहाँ पर नौ प्लस किया, यहाँ पर भी नौ प्लस कर देंगे तो सिक्सटी नाइन आ जाएगा। क्या सिक्सटी नाइन साथियों ऑप्शन में है? तो बिल्कुल साथियों ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है, और यही आपका साथियों राइट आंसर हो जाता है। चलिए यहाँ पर साथियों मछली का संबंध शल्क से बताया गया है, तो भालू का संबंध साथियों किससे होगा ये आपको बताना है। पंख से होगा, पत्ते से होगा, लोमचर्म से होगा या त्वचा से होगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें कि मछली की जो खाल होती है साथियों, मछली की क्या, मछली की जो खाल होती है इसको क्या कहा जाता है, शल्क कहा जाता है। उसी प्रकार साथियों जो भालू की खाल होती है ना, इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है लोम चर्म। तो लोम चर्म साथियों ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है, तो यही आपका साथियों बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया वेरी गुड क्लास। साथियों के साथ रीजनिंग के भी सारे के सारे क्वेश्चंस आपको देखना है और जो मैथ के क्वेश्चंस है ना उनको भी आपको देखना है, क्योंकि साथियों देखिए जो भी आपके पास दिन बचे हैं, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, ऐसे दिसंबर में आपका एग्जाम है साथियों, आप सभी लोग मालूम है, तो जितने भी दिन बचे हैं, जितने भी महीने बचे हैं, उन महीनों में साथियों अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी कर लेते हैं, बढ़िया तरीके से Target Selection, देखिए एक अगर ये पूरा मॉडल पेपर आप डेली इसको ले लेते हो बहुत आराम से और चारों विषयों का आपका बहुत आराम से रिवीजन हो जाएगा, सब कुछ आपका साथियों कवर हो जाएगा। क्योंकि डेली अगर आप डेली काम करो, भले थोड़ा थोड़ा करो, तो डेली हम साथियों SSC GD के लिए 20-20 क्वेश्चंस पढ़ेंगे, 20 क्वेश्चंस हिंदी के पढ़ेंगे, 20 क्वेश्चंस GK GS के पढ़ेंगे, 20 क्वेश्चंस एकदम टॉप लेवल के मैथ के पढ़ेंगे और 20 क्वेश्चंस रीजनिंग के पढ़ेंगे। मेरा मानना है साथियों अगर ये काम आप सिर्फ बहुत ज़्यादा नहीं साथियों एक महीने तक भी कर लेते हो तो आपकी तैयारी में एकदम बहुत निखार आ जाएगा, बहुत ज़्यादा निखार आ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए लेखक का संबंध जैसे साथियों कलम से, वैसे कलाकार का संबंध किससे होगा? तो लेखक जो इस्तेमाल करता है वो कलम इस्तेमाल करता है। अगर कोई कलाकार की अगर बात करें तो वो साथियों क्या इस्तेमाल करेगा? मैं कहूंगा साथियों कैनवास का इस्तेमाल करेगा, वो आंसर आपका सी के साथ जाएगा। चलिए देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। यहाँ पर साथियों कुछ लेटर्स आपको नजर आ रहे हैं, इन लेटर्स की मदद से अगर ये लेटर्स बनाए जा सकते हैं तो इन लेटर्स की मदद से ये लेटर बनाए जा सकते हैं। साथियों कौन से बनाए जा सकते हैं? ए वाले, बी वाले, सी वाले, ऑप्शन नंबर डी वाले। तो देखिए साथियों यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा इस पर और इस पर नजर दौड़ाओगे ना तो आपको ये दिखेगा कि जो यहाँ पर लेटर्स हैं वही लेटर्स यहाँ पर हैं। मुझे ऐसा लग रहा है साथियों कि जो एन है और यू है, देखिए एन जो पहला वाला था ना वो सबसे अंत में भेज दिया, जो दूसरा वाला था ना वो सबसे पहले लिख दिया, उसके बाद जो तीसरे नंबर का था ना वो वो सेकंड लास्ट कर दिया, और ये वाला था ना जो वो साथियों यहाँ पर ले आए, और जो ये लिखा हुआ ना उसमें भी ऐसे करके लिख दिया गया। तो साथियों शुरू से एक बार हम लोग देखते हैं और कैसे क्या हुआ है वो हम एक बार हम लोग यहाँ पर बतला देते हैं। यहाँ पर साथियों लेटर्स एक बार लिख देते हैं कितने लेटर्स हैं। देखिए जो सबसे पहले है ना वो सबसे अंत में भेजा गया है, तो जो सबसे पहले है ना वो सबसे अंत में हो जाएगा। चलिए उसके बाद साथियों जो दूसरे नंबर पर है ना वो पहले नंबर पर यहाँ पर कर दिया गया है, तो जो दूसरे नंबर पर है वो सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद जो तीसरे नंबर पर है ना वो सेकंड लास्ट पे आया है साथियों, जो तीसरे नंबर पर है वो सेकंड लास्ट पर आया, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा। चलिए उसके बाद ये जो ई चौथे नंबर पर है ना, ई कहाँ पर आया है? ई की अगर बात करते हैं साथियों दूसरे नंबर पर आ गया है, ठीक है। तो जो चौथे नंबर पर यहाँ पर होगा, ठीक है, वो साथियों यहाँ पर आ जाएगा। अब चौथा नंबर भी निपट गया ये। अब आर और ए और एल की बारी है साथियों। देखिए आर कहाँ पर भेज दिया, मतलब अच्छा आर जहां पर है वहीं पर ही है, ठीक है, आर जहां पर है तो आर साथियों वहीं पर ही है।
ठीक है ना। उसके बाद देखिए सर, ये सबसे अंत में ए एल लिखा हुआ है तो ये ए एल यहाँ पर आ गया, मतलब जो सबसे अंत में लिखा होगा आर ए वो तीसरे और चौथे नंबर पर आएगा। तो साथियों आर ए ये तीसरे चौथे पर आ गया। अब साथियों देखिए एल ई आर ए, तो एल ई आर ए कहाँ पर लिखा हुआ है साथियों? अच्छा, अब इसमें क्या बचा है, इसमें कौन सा लेटर एक बचा है साथियों? तो यहाँ पर बी बचा है ना, ये वाला बी, तो ये बी यहाँ पर आ जाएगा। तो कुल मिला के साथियों अब देखिए एल ई आर ए कहाँ लिखा हुआ है, L E R A, L E R A, उसके बाद साथियों क्या जाएगा, बी आ जाएगा, बी वाला हो जाएगा बी और जी, यानी कि आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा कि लड़कियों की एक पंक्ति में कमला बाईं ओर से नमी है, तो जो जो कहा जा रहा है वो कर लीजिए साथियों, ठीक है। बाईं ओर से नमी है तो बायां से इधर ही है, यानी कि बाईं ओर से नमी है, क्या नाम है, कमला नाम है साथियों, तो कमला नाम लिख दिया, और नमे नंबर पर है तो नमा नंबर लिख दिया। और वीणा दाईं ओर से सोलहवीं है, तो और वीणा की अगर बात करें साथियों, वीणा की जब हम बात करते हैं तो वीणा साथियों दाईं ओर से सोलहवीं है। यदि वे अपने स्थानों की अदल बदल कर ले, देखिए क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये आता ही आता है साथियों SSC GD के, बस ये लड़कियों के नाम चेंज कर दिए जाते हैं और ये जो नंबर लिखे ये चेंज कर दिए जाते हैं, ठीक है ना। तो कमला साथियों बा, बाईं ओर से नमी है, वीणा दाईं ओर से सोलहवीं है, अगर दोनों के स्थान अदल बदल कर दिए जाते हैं तो कमला बाईं ओर से पच्चीसवीं हो जाती है। मतलब देखिए कमला यहाँ पर है, अब कमला साथियों यहाँ पर आ जाती है, पच्चीसवीं हो जाती है, पच्चीसवीं एक तरीके से। पूछा क्या जा रहा है कुल कितनी लड़कियां, देखिए अब अगर बात करें साथियों कमला इधर से क्या हो गई, पच्चीसवीं हो गई, और यहाँ पर कितने लोग थे, सोलह लोग थे, यानी कि साथियों इधर कितने लोग हैं, इधर टोटल पंद्रह लोग ही तो अब बचे हैं साथियों, पंद्रह लोग यहाँ तक, ठीक है ना। तो पच्चीस ये हो गए, पंद्रह ये हो गए साथियों, सोलहवां थोड़ी नहीं, ये तो सोलहवें नंबर का है, वीणा सोलहवें नंबर की है, और अब यहाँ तक आ गया है कुल मिला के, तो पच्चीस और पंद्रह कितने हो गए साथियों, चालीस हो गए। तो कुल कितनी लड़कियां हैं साथियों, चालीस लड़कियां हैं। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो साथियों साठ क्वेश्चंस तक आपने देखे, इकतालीस से साठ क्वेश्चंस तक आपके सामने रीजनिंग के क्वेश्चंस खुले। अब आप देखेंगे साथियों मैथ के क्वेश्चंस। मैथ के क्वेश्चंस थोड़े अच्छे लेवल के हैं, बढ़िया क्वेश्चन है। तो साथियों ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है आपके SSC GD के लिए, तो आपके एग्जाम में ये साथियों पूछे जा सकते हैं। तो अगर बात करें मैथ का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि एक पंसारी ने पांच लगातार महीनों में कितने इतने रुपए, पहले महीने में इतने, दूसरे महीने में इतने रुपए, तीसरे महीने में इतने, चौथे महीने में इतने, पांचवें महीने में इतने रुपए की बिक्री की, ठीक है ना। छठे महीने में, अच्छा यहाँ पर पांच महीनों का रिकॉर्ड दे रखा है, पांच महीनों का दे रखा है ना, कह रहे हैं कि छठे महीने में उसे कितनी बिक्री करनी चाहिए कि उसकी औसत बिक्री जो है ना वो पैंसठ सौ हो जाए। तो कुल मिला के छठे महीने की बिक्री आपको साथियों बताना है, औसत यहाँ पर दे रखा है। आपने वो एक सूत्र जरूर पढ़ा होगा साथियों, देखिए अगर बात करते हैं यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर साथियों छः महीने की क्या आ जाएगी, छः महीने की एक तरीके से क्या आ जाएगी, यहाँ पर बिक्री आ जाएगी और यहाँ पर छः महीने आ जाएंगे और यहाँ पर छः महीनों की जो बिक्री का औसत है वो आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर पैंसठ सौ आ जाएंगे। तो कुल मिला के अगर बात करें साथियों छः महीनों की क्या, छः महीनों की, छः महीनों की बिक्री का औसत, छः महीनों की बिक्री का औसत नहीं बल्कि योगफल की जब हम बात करते हैं साथियों तो योगफल पता क्या आएगा, इसकी इससे गुणा होगी वही योगफल आ जाएगी, यानी कि पैंसठ की गुणा छः सौ से करो, छः से करो सॉरी, पैंसठ की गुणा छः से करेंगे तो छः पंजे तीस हो जाएगा, छः चंग छत्तीस और साथियों आपका उनतालीस हो जाएगा, दो जीरो लगे दो जीरो लगा दो, यानी कि उनतालीस, उनतालीस हज़ार की साथियों इन्होंने बिक्री करी। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको ये मालूम पड़ गया साथियों, देखिए क्या आपके पास पांच महीनों की बिक्री, बिक्री का योगफल है। अरे भाई इनको जोड़ दोगे तो योगफल निकल आएगा पांच महीनों की बिक्री, और आपके पास छः महीने की बिक्री का योगफल है, तो अगर इन पाँच महीनों की बिक्री का योगफल अगर इसमें से माइनस कर देते हैं तो उसमें से साथियों जो बचेगा ना वो छठे महीने की ही बिक्री होगी। तो कुल मिला के उनतालीस हज़ार आप लोग ध्यान रखेंगे, ये क्या है, ये कुल मिला के छः महीनों की बिक्री का एक तरीके से योगफल है। अब इसको जोड़ लो आप, बस इतना करना है। देखिए दो और जीरो पाँच सात हो जाएगा, सात सात चौदह हो जाएगा, चौदह और पाँच साथियों कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस का साथियों नौ लिख देंगे, हासिल का एक लगा देंगे, छः और एक सात, सात और तीन दस, दस और पाँच आपका पंद्रह, पंद्रह और दो आपका कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह और आपका बीस हो जाएगा, बीस का दो हासिल का सात, जीरो और हासिल का दो लग जाएगा, सात हो जाएगा, आठ नौ, नौ की अगर बात करें साथियों सत्रह हो जाएगा, सत्रह सत्रह और ये आपका सत्ताईस बोले तो छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस और आपका ये कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, तीस का जीरो हासिल लग जाएगा आपका तीन, ये हो जाएगा नौ, नौ की अगर बात करें साथियों सोलह हो जाएगा, सोलह और ये आपका बाईस हो जाएगा, बाईस और अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस और साथियों ये कितना हो जाएगा चौंतीस हो जाएगा, तो कुल मिला के साथियों यहाँ पर चौंतीस आ जाएगा। तो अब की अगर साथियों बात करते हैं, देखिए ये है साथियों चौंतीस हज़ार नौ आपका क्या आया है, चौंतीस हज़ार नौ साथियों आपका जो आया है वो एक तरीके से क्या आया है, वो पाँच महीने की बिक्री का योगफल है और ऊपर उसके छः महीने की बिक्री का योगफल है। तो अब इसको अगर माइनस कर देते हैं तो हमें छठे महीने की बिक्री मालूम पड़ जाएगी कितनी है। अब यहाँ पर साथियों जीरो है, जीरो में से नौ जा नहीं सकता इसलिए एक दहाई लेंगे तो दस हो जाएगा, दस में से नौ जाएगा एक बचेगा। उसके बाद साथियों यहाँ पर अगर बात करें नौ बचेगा, फिर यहाँ पर भी नौ बचेगा और फिर साथियों यहाँ पर कितना हो जाएगा एक तरीके से अड़तीस हो जाएगा और अड़तीस में से चौंतीस जाएगा साथियों तो चार बचेगा, यानी कि उनचास सौ इक्यानवे साथियों छठे महीने की आपकी बिक्री आएगी। और ये कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए वाले में है, यही आपका बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता है। एक त्रिभुज के तीन कोणों का संभावित मान क्या हो सकता है साथियों बताइए। देखिए यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं तो एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल जो होता है वो एक सौ डिग्री होता है। कितना होता है? 180 डिग्री होता है। तो क्या इसका योगफल 180 डिग्री बनेगा? देख लीजिए साथियों जरा, पाँच और दो आपका सात हो जाएगा, सात और तीन आपका दस हो जाएगा, जीरो लग गया, एक और दो दो हो जाएगा, दो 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 चार आपका छः हो जाएगा, छः और तीन आपका नौ हो जाएगा। तो कुल मिला के यहाँ पर तो आठ आना चाहिए था, गलत हो जाएगा। इसकी अगर इसकी अगर साथियों बात करते हैं क्या ये हो पाएगी, ये भी 190 ही बन रहा है शायद। इसकी अगर बात करें ये भी नहीं हो पाएगा। इसकी अगर बात करें देखिए पाँच और छः आपका ग्यारह, ग्यारह और सात आपका अट्ठारह हो जाएगा। तो कुल मिला के इसका योगफल कितना बन रहा है, 180 डिग्री बन रहा है। और जिसका भी 180 डिग्री बनता है योगफल, वो त्रिभुज के तीनों कोणों का एक तरीके से संभावित मान हो जाता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। चलिए चलिए भाई यहाँ पर अगर बात करते हैं, देखिए 50 लड़कों की एक कक्षा में 30 लड़कों की औसत लंबाई 160 सेंटीमीटर है, यानी कि 50 लड़कों की अच्छा 50 लड़कों की कक्षा में 30 लड़कों की औसत लंबाई 160 सेंटीमीटर है। यदि शेष लड़कों की औसत लंबाई 165 सेंटीमीटर है तो पूरी कक्षा की औसत लंबाई कितनी होगी। 50 लड़के हैं टोटल मिलाकर, 30 लड़कों की जब बात की गई है तो 30 लड़कों की साथियों 30 लड़कों की जो औसत लंबाई आई है वो कितनी आई है, 160 आई है, ठीक है ना। सोलह तीन अड़तालीस होता है, यानी कि अड़तालीस और दो जीरो। अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर तो 30 लड़कों की जो कुल मिलाकर लंबाई निकलेगी वो 4800 निकलेगी 30 लड़कों की। अब बचे 20 लड़के, कितने, अरे भाई 50 लड़के थे कहा गया ना प्रश्न में, तो 20 लड़कों की यानी कि शेष लड़कों की जो औसत लंबाई है वो 165 है, वो 165 है। तो 165 की दो से जब साथियों गुणा कराएंगे तो देख लेते हैं कितना आता है, ठीक है ना। तो कुल मिला के साथियों 330 आपका आ जाएगा, 330, 330 और एक जो जीरो लगाइए आ जाएगा, यानी कि 50 लड़के हैं कुल मिला के, 30 लड़कों की आयु का योगफल 4800 है, 20 लड़कों की, 20 लड़कों की क्या है लंबाई का, सॉरी लंबाई का योगफल 3300 है। तो कुल मिला के पूछ रहे हैं कि अगर 50 लड़कों की अगर हम यहाँ पर कुल योग लिख दें और उसका औसत निकालने की कोशिश करें तो क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए इसको अगर जोड़ें ना 4800 को और 3300 को तो कितना बैठता है देख लीजिए एक बार। यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं, यहाँ पर ये नंबर आ जाएगा, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, पाँच एकम पाँच आ जाएगा, पाँच एकम पाँच आ जाएगा, तीन जाएगा इकतीस हो जाएगा, पाँच छंग आपका तीस हो जाएगा और पाँच दूना आपका कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो एक सौ बासठ साथियों ये आपकी लंबाई का औसत निकलेगा पचास लड़कों की। तो सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर बताइए।
चलिए यहाँ पर अगर बात करें ए और बी एक, ए और बी मिलकर एक कार को छः दिन में करते हैं। ए और बी भैया, ए और बी अगर मिलकर किसी काम को करते हैं तो वो छः दिन में करते हैं। अगर ए उसको अकेले करता है साथियों तो वो नौ दिन में करता है। अगर बी उसको अकेले करता है तो उस कार्य को कितने दिन में करेगा आपसे पूछा जाए। देखिए एक ऐसा नंबर ले लीजिए जो छः के पहाड़े में भी आए और नौ के पहाड़े में भी आए, तो देख लीजिए छत्तीस है मेरे हिसाब से, शायद छः छंग छत्तीस हो जाएगा, नौ चौक आपका छत्तीस हो जाएगा। तो ये चीज़ आप कर लोगे। अब इसका मतलब पता क्या है, ये मैंने यहाँ पर क्यों लिखा ये, अब इसका मतलब ये है कि ए एक दिन में कितना टोटल काम, पहली बात आपको ध्यान रखना है टोटल काम छत्तीस है। ए एक दिन में चार काम करता है और ए और बी दोनों मिल जाते हैं तो ये छः काम करता है। तो अब मुझे ये बताइए, जब ए चार काम करता है और टोटल ये दोनों मिलकर छः काम करते हैं तो बी साथियों एक दिन में कितना काम करेगा, दो काम करेगा। अब टोटल काम है छत्तीस और बी एक दिन में काम कर रहा है दो, तो ये टोटल अगर काम करे तो कितने दिन में छत्तीस काम निपटा लेगा, अट्ठारह दिन में छत्तीस काम निपटा लेगा। तो यही तो आपसे पूछा गया था कि बी अकेले उस कार्य को करे तो कितने दिन में करेगा, तो साथियों अट्ठारह दिन में करेगा। राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों सवाल आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। चलिए, यदि दो शंकुओं के आयतनों का अनुपात जो दे रखा है साथियों वो दो अनुपात तीन दे रखा है और उनके आधारों की जो त्रिज्याओं का अनुपात दे रखा है साथियों वो कितना दे रखा है, वो एक तरीके से एक अनुपात दो रखा है। उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पूछा जा रहा है। देखिए सबसे पहले अगर बात करें साथियों शंकु का आयतन का अनुपात क्या होता है, क्या शंकु का आयतन का अनुपात साथियों कितना होता है, ये सबसे पहले मैं आपको बतला देता हूं। ये होता है साथियों एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है ना। एक बटे तीन है, पाई की वैल्यू पता है, आर यहाँ पर जो दिया गया है वो आयतनों के, आयतनों का अनुपात और उनके आधारों की त्रिज्या आर आर आपका ये दिया दे रखा है और ऊंचाइयों का अनुपात यानी कि ये आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है। अब अगर देखिए बात करें एक बटे तीन दे रखा है, एक बटे तीन जैसा है साथियों वैसा हमने लिख लिया, पाई जैसा है वैसा हमने लिख लिया, आर कितना है साथियों, आर यहाँ पर एक हो जाएगा तो एक का स्क्वायर होता है और आपसे पूछा क्या जा रहा है, एच आपसे पूछा जा रहा है। उसी प्रकार अगर बात करें, अच्छा इसका दे कितना रखा है, आ, अनुपात दो दे रखा है ना पहले वाले का, तो दो हो जाएगा। दूसरे वाले की अगर बात करें एक बटे तीन जैसे दे रखा है वैसे कर लिया, पाई वैसे लिख लिया, आर लिखा है ना तो आर यहाँ पर क्या है दो है तो साथियों दो का स्क्वायर हो जाएगा, दो का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर एच हो जाएगा। इसका अनुपात कितना दे रखा है, तीन दे रखा है। कहा है भाई दो शंकुओं के आयतनों का अनुपात दो अनुपात तीन है तो दो हो गया पहले वाले का, नीचे वाले का साथियों तीन हो गया। अब देखिए एक बटा तीन और पाई ये कैंसिल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा पूरा पूरा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर चार आ जाएगा, अब इस चार की गुणा हो जाएगी इससे तो यहाँ पर चार आ जाएगा, इस एक की गुणा हो जाएगी इससे। अब यहाँ पर पता सिर्फ क्या है, सिर्फ एच वन और एच टू है। तो यहाँ पर एच वन की जो वैल्यू हो जाएगी वो आठ हो जाएगी और एच टू की वैल्यू साथियों तीन हो जाएगी। तो उनकी ऊंचाइयों का, ऊंचाई का मतलब हाइट, हाइट का मतलब एच, उनकी ऊंचाइयों का अनुपात निकलता है, वो कितना अनुपात निकलता है, आठ अनुपात तीन निकलता है। तो आठ अनुपात तीन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए भाई उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है कि 50 मीटर लंबी एक गाड़ी 10 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 10 सेकंड में पार करती है। गाड़ी की गति आपसे पूछी जा रही है, यानी कि गाड़ी की चाल आपसे पूछी जा रही है। तो आप सभी को पता होगा साथियों, गति यानी कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है साथियों दूरी, दूरी बटे समय होता है, दूरी बटे समय होता है। अब यहां पर अगर बात करें 50 मीटर लंबी एक गाड़ी, तो ये दूरी हो जाएगी। चलिए और अच्छा दूरी पता, कभी भी अगर प्रश्न में साथियों ट्रेन की लंबाई आ जाए और प्लेटफॉर्म की लंबाई आ जाए तो दूरी पता क्या होती है, प्लेटफॉर्म प्लस ट्रेन की लंबाई होती है। तो ये तो ट्रेन की लंबाई हो गई प्लस ये साथी प्लेटफॉर्म की लंबाई हो गई, तो ये कुल मिला के दूरी हो गई। और समय कितना साथियों दे रखा है, समय आपका 10 सेकंड का दे रखा है, यानी कि कितना हो जाएगा ये एक सौ पचास, एक सौ पचास बटे दस हो जाएगा। तो कुल मिला के साथियों इस जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आपकी चाल जो आएगी, आपकी गति जो आएगी साथियों वो 15 मीटर प्रति सेकंड आएगी। 15 बचा है ना, तो 15 मीटर प्रति सेकंड आएगी, तो 15 आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए ए का दो गुना बी के तीन गुने तथा सी के चार गुने के बराबर है, तो ए अनुपात बी अनुपात सी आपसे कुल मिलाकर यहाँ पर क्या जा रहा है, पूछा जा रहा है। चलिए तो बढ़िया लेवल का साथियों क्वेश्चन है, ठीक है, जैसा जैसा कहा जा रहा है वैसा वैसा कर दीजिए। तो कुल मिला के साथियों अगर ये क्वेश्चन आपके सामने एग्जाम में आ जाए तो आप कैसे करोगे, ए का दो गुना कहा गया है ना, तो ए का दो गुना कर दिया। उसके बाद साथियों बी का तीन गुना कहा गया है तो बी का अगर तीन गुना कर दिया, और सी का चार गुना कहा गया है तो सी का साथियों चार गुना कर दिया, ठीक है ना, इसके बराबर है तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर क्या हो जाएगा। देखिए इसकी अगर बात करें तो ये तो अलग अलग निकल आएगा सर, तो ए अनुपात बी अनुपात सी, और यहाँ पर जो आएगा ना वो दो लिखा है ना तो एक बटे दो हो जाएगा। जैसे जैसे मैं आपको बतला रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना है, ये एक बटे तीन हो जाएगा और ये साथियों क्या हो जाएगा, एक बटे चार हो जाएगा। अब इन जो नीचे वाले नंबर है ना, दो है, तीन है, चार है, इनका एलसीएम आपको ज्ञात करना है। इनका इनका साथियों क्या आपको ज्ञात करना है, इनका एलसीएम आपको ज्ञात करना है। कैसे एलसीएम ज्ञात करेंगे देख लीजिए साथियों, क्या हो जाएगा, दो से कट करेंगे तो दो एकम दो, तीन नहीं कट करेंगे ऐसे लिख दिया जाएगा। दो से कट करेंगे साथियों चार को तो दो दूना चार हो जाएगा। यहाँ पर साथियों दो आ जाएगा, ठीक है ना, तो दो एकम दो हो जाएगा। अब यहाँ पर तीन आ जाएगा तो सब साथियों कट जाएंगे। कुल मिला के दो दूना चार, चार दूना, ठीक है, चार तिया बारह, तो कुल मिला के बारह इसका जो एलसीएम निकलेगा वो आप कहाँ पर इसके गुणा में लिखेंगे, इसके भी साथियों गुणा में लिखेंगे और इसके भी साथियों गुणा में निकलेंगे। यानी कि अब जो आंसर आएगा वो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा।
इससे अगर इसको कट करें तो छः आ जाएगा, यानी कि ए की जो वैल्यू आएगी वो छः आएगी। चलिए उसके बाद इसको अगर बारह से कट करें तो तीन चौक बारह, यानी कि चार जो आएगा वो बी हो जाएगा, और इसको इससे कट करेंगे तीन आ जाएगा, वो साथियों क्या हो जाएगा, वो सी हो जाएगा, यानी कि ए अनुपात बी अनुपात सी की जो वैल्यू पूछी गई थी वो छः अनुपात चार अनुपात तीन है, ठीक है ना। देखिए जैसे शुरू में कहा गया कि ए का दो गुना बी का तीन गुना, वैसे हमने कर लिया। उसके बाद हमने ए अनुपात बी अनुपात सी अलग कर लिया, ये जो लिखा है ना दो, तो इसको एक बटे दो कर लिया, इसको एक बटे तीन कर लिया, इसको एक बटे चार कर लिया। अब नीचे वाले नंबर का एलसीएम ज्ञात कर लिया, दो का तीन का चार का, तो साथियों क्या आया, बारह आया, और बारह की सब में से गुणा कर दी तो हमारे पास ए अनुपात बी अनुपात सी हमें मिल चुका है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए साथियों सही जवाब आपका क्या हो सकता है, बताइए। देखिए अगर बात करें पाँच वर्ष पहले की यहाँ पर बात की गई है कि ए बी सी और डी की औसत आयु पैंतालीस वर्ष थी, यानी कि साथियों यहाँ पर कितने लोग हैं, यहाँ पर एक तरीके से चार लोग हैं, ए बी सी और डी चार लोग हैं। ये चार लोगों की जो औसत आयु बताई गई है वो कितनी बताई गई है, वो पैंतालीस बताई गई है। तो अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये तो पाँच वर्ष पहले की आयु है, यानी कि ए की आयु जो इसमें है वो पाँच वर्ष पहले की है, इसमें भी पाँच वर्ष पहले की, इसमें भी पाँच वर्ष पहले की, इसमें भी पाँच वर्ष पहले की है, यानी कि कुल मिला के बीस कम आ रहा है। पहले तो ये निकाल लीजिए कि पाँच वर्ष पहले ही इनकी आयु का योग क्या होगा, तो पैंतालीस चौक कितने होते हैं साथियों, एक सौ अस्सी होते हैं, तो ये एक सौ अस्सी आ गया। अब यहाँ पर देखिए ये जो पाँच वर्ष पहले की आयु निकली है सबकी, तो अब पाँच इसमें बढ़ेगा। वर्तमान अगर आपको आयु निकालना है तो पाँच वर्ष इसमें बढ़ाइए, पाँच वर्ष इसमें बढ़ाइए, पाँच वर्ष इसमें बढ़ाइए, यानी कि टोटल बीस अगर आप बढ़ाएंगे तो आपको जो आयु ज्ञात होगी दो सौ, ये साथियों इन चार लोगों की वर्तमान आयु कहलाई जाएगी, ठीक है ना। उसके बाद कहा गया कि अब उनमें ई को भी सम्मिलित कर दिया जाए, यानी कि अब इसमें एक कैंडिडेट और बढ़ जाता है साथियों, और अब कितने लोग हो जाते हैं, अब हो जाते हैं चार की जगह पांच लोग हो जाते हैं। तो अब इन पांच लोगों की जो औसत आयु निकल रही है वो उनचास निकल रही है। क्या इन पांच लोगों की जो औसत आयु निकल रही है वो उनचास निकल रही है? अगर मैं कहूँ कि उनचास औसत है, पाँच लोग हैं, तो पाँच लोगों की कुल मिला के आयु कितनी होगी, तो पाँच की उनचास की पाँच से गुणा करा लीजिए, नौ पंजे पैंतालीस आपका हो जाएगा, चार लग जाएगा, पाँच चौक बीस हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। यानी कि साथियों पांच लोगों की जो आयु का योग आ रहा है वो दो सौ पैंतालीस आ रहा है, ठीक है ना। और चार लोगों की जो वर्तमान समय का औसत नहीं, मतलब कुल मिला के योग जो आ रहा है वो दो सौ पैंतालीस आ रहा है, और चार लोगों की आयु का यो, जो योग आ रहा है वो दो सौ आ रहा है। तो एक लोग जो इसमें एक्स्ट्रा है उसकी आयु कितनी होगी, उसकी आयु साथियों पैंतालीस होगी। तो सही मिला के यानी कि कुल मिला के आपका आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, पैंतालीस के साथ साथियों जिनका जिनका यहाँ पर आंसर है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है, बताइए।
देखिए यहाँ पर अगर बात करें साथियों, एक थैले में तीन प्रकार के सिक्के हैं। थैले में एक रुपए के भी सिक्के हैं, पचास पैसे वाले भी सिक्के हैं, पच्चीस पैसे वाले भी सिक्के हैं। यानी कि अगर एक रुपए के सिक्के अगर तीन सिक्के होंगे तो पचास पैसे के वाले सिक्के आठ होंगे और पच्चीस पैसे वाले के सिक्के बीस होंगे। ये इनका अनुपात दे रखा है। उनका कुल योग अगर कितना है तीन सौ बहत्तर है, तो सिक्कों की कुल संख्या क्या है ये कुल मिला के आपसे पूछी जा रही है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है साथियों, कर लेंगे बहुत आराम से। देखिए कभी भी साथियों ये ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो जो ये जो अनुपात लिखा है ना, इस अनुपात को एक बार लिख लो सबसे पहले, यानी कि तीन एक्स, आठ एक्स, बीस एक्स। अब यहाँ पर पता नीचे क्या लिखो, नीचे साथियों देखिए एक रुपया लिखा हुआ है तो एक रुपए में एक रुपए के कितने हिस्से होंगे, एक होंगे ना, तो यहाँ पर एक आ जाएगा, प्लस लगा लीजिए। यहाँ पर पचास पैसे, एक रुपए में पचास पैसे के कितने हिस्से होंगे, दो होंगे ना, तो यहाँ पर दो आ जाएगा, प्लस लगा लीजिए। इसकी बात करें एक रुपए में पच्चीस पैसे के कितने होंगे, चार हिस्से होंगे, तो ये चार लिख लीजिए। और अब इन सभी का योग जो यहाँ पर दिया गया है, यानी कि उनका कुल मूल्य जो दिया गया है वो तीन सौ बहत्तर दिया गया है, तो यहाँ पर तीन सौ बहत्तर आ जाएगा। अब देखिए अब साथियों आपको क्या करना है, अगर अच्छा यहाँ पर भी तो एक तरीके से क्या आ जाएगा, एक्स आएगा ना, एक्स आ जाएगा। चार एकम चार, चार पंजे आपका बीस हो जाएगा, यानी कि ये पाँच एक्स हो गया। दो एकम दो, दो चौक आपका आठ हो गया, यानी कि साथियों ये चार एक्स हो गया। तो अब देखिए तीन एक्स, चार एक्स, सात एक्स, सात एक्स और पाँच एक्स बारह एक्स, यानी कि बारह एक्स बराबर कितना है साथियों, तीन सौ बहत्तर है। तो अगर मैं कहूँ साथियों एक्स का मान निकालने की कोशिश अगर मैं करूँ तो इसको कैसे निकालूंगा, बारह तीन आपका छत्तीस हो जाएगा, बारह तिया साथियों कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, और बारह एकम बारह हो जाएगा, यानी कि x का जो मान निकला है वो साथियों कितना निकला है, वो एक तरीके से इकतीस निकला है। अब सिक्कों की कुल संख्या आपसे पूछी गई थी ना, अरे भाई सिक्कों की कुल संख्या ऐसे ही तो निकालोगे कि तीन सिक्के इसके थे तो आठ सिक्के इसके थे, बीस सिक्के इसके थे, इस प्रकार से। तो कुल मिला के बीस और आठ अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस और तीन आपका इकतीस हो जाएगा, यानी कि एक्स बराबर इकतीस है और इकतीस कुल मिला के सिक्कों की एक तरीके से वो है, तो इकतीस की गुणा इकतीस से जब आप कर दोगे तो आपको सिक्कों की कुल संख्या मालूम पड़ जाएगी। तो इकतीस, तो अब साथियों हमें बस इकतीस और इकतीस की यहाँ पर गुणा कराना है और आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा। तो इकतीस हो जाएगा साथियों, यहाँ पर अगर बात करें यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तीन आपका नौ हो जाएगा, एक हो जाएगा, छः हो जाएगा, नौ हो जाएगा, यानी कि नौ सौ इकसठ साथियों आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए साथियों कुल मिला के देखिए अस्सी क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे और आप आज की वीडियो में ये देखिएगा साथियों कि अस्सी में से आपका कितना साथियों स्कोर रहा है, कितने क्वेश्चंस आपके हिंदी में सही हुए, कितने GK GS में, कितने मैथ में और कितने साथियों रीजनिंग में, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि किसी धनराशि पर साधारण ब्याज जो है ना वो मूलधन का मूलधन एक बटे सोलह के बराबर है तथा वर्षों की संख्या वार्षिक दर के बराबर है, तो दर आपसे पूछी जा रही है, यानी कि आर आपसे साथियों पूछी जा रही है, रेट आपसे कुल मिला के यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ पर कहा गया है साथियों किसी धनराशि पर साधारण ब्याज जो है ना, साधारण ब्याज यानी कि एस आई जो है ना, एस आई साथियों मूलधन यानी कि पी का एक बटे सोलह के बराबर है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एस आई बटे पी बराबर एक बटे सोलह, यानी कि अगर मूलधन साथियों सोलह है तो साधारण ब्याज कितना है, साधारण ब्याज एक है। और वर्षों की संख्या जो दी गई है ना वो दर के बराबर दी गई है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो दर आपसे पूछी जा रही है यानी कि आर आपसे पूछी जा रही है, और फॉर्मूला क्या होता है, एस आई इंटू हंड्रेड बटे पी और टी होता है। तो साथियों एस आई यहाँ पर क्या आ जाएगा, एस आई अगर एक है और हंड्रेड हो जाएगा साथियों, और पी कितना है, पी सोलह है, और यहाँ पर अगर बात करें जो टी है ना, टी आर ही आएगा क्योंकि यहाँ पर कहा गया कि वर्षों की संख्या वार्षिक दर के बराबर है, तो यहाँ पर आर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आर है, यहाँ पर आर है, तो ये आर ऐसा करो आर स्क्वायर हो जाएगा, उसके बाद ऊपर सौ हो जाएगा और नीचे आपका सोलह आ जाएगा। अच्छा आर बराबर पता क्या आ जाएगा, आर बराबर दस बटे चार यहाँ पर आ जाएगा, और आर बराबर अब अगर इसको कट करोगे तो टू पॉइंट पाँच प्रतिशत आपका, टू पॉइंट फाइव प्रतिशत आपका राइट आंसर आ जाएगा, जिसको हम लोग कह सकते हैं साथियों दो सही, ठीक है ना, दो सही एक बटे दो प्रतिशत इसको हम लोग कह सकते हैं। यानी कि इसको अगर इसको अगर 2.5 बनाए तो दो दूना चार, चार और एक पाँच, पाँच बटे साथियों दो हो जाएगा। और यहाँ पर भी तो एक तरीके से पाँच बटे दो ही बनना था भाई, इसको कट करोगे दो से पाँच आ जाएगा, इसको कट करोगे दो से दो हो जाएगा। तो कुल मिला के जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि एक व्यायामी अपनी सामान्य चाल की पाँच बटे चार चाल से दौड़कर अपने दौड़ने के समय में पाँच मिनट सुधार करता है, उसी दूरी को दौड़ने में उसे सामान्यतः कितना समय लगता था, ये आपसे कुल मिलाकर पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन साथियों एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर साथियों बात करें कि अगर कोई एक ऐसा बंदा है जो अपनी साथियों पहले कितनी चाल से चलता था साथियों, पहले अगर चार चाल से चलता था और फिर साथियों वो पांच चाल से चलने लगा, इसका मतलब ये है तो जब चार चार से चलता था और पांच चाल से चलने लगा तो वो अपनी दौड़ने के समय में उसने पांच मिनट अपना सुधार कर लिया। अगर पचास मिनट में पहले इस चाल से दौड़ने पर चलता था पाँच मिनट में, अगर वो इस चाल से दौड़ने लगा साथियों तो उसने पचास की जगह पैंतालीस मिनट में अपना वो रास्ता पूरा करने लगा। ये इसका मतलब ये हुआ पाँच मिनट सुधार करता है। उसी दूरी को दौड़ने में उसे सामान्यता लगने वाला समय यानी कि पहले कितना समय लगता था, तो ये तो चाल का अनुपात है, चाल का अनुपात का उल्टा साथियों समय का अनुपात होता है, तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, पाँच अनुपात चार हो जाएगा। अभी उसका समय ये लगता है, पूछा जा रहा है पहले सामान्यता कितना लगता था, पहले ये लगता था। अब यहाँ पर अगर साथियों बात करें दौड़ने में पाँच मिनट का सुधार लगता है, यानी कि चार एक्स पाँच एक्स, अगर एक्स बराबर यहाँ पर पाँच है साथियों, और पहले ये एक तरीके से पाँच एक्स है यहाँ पर और ये चार एक्स है और ये चार एक्स है और ये पाँच एक्स है, तो पहले कितना समय लगता था, पहले पाँच एक्स लगता था और एक्स की वैल्यू पाँच है, तो कुल मिला के पाँच पंजे पच्चीस मिनट लगते थे।
राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का सवाल आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए साथियों सही जवाब आपका क्या होगा। यहाँ पर अगर बात करें यदि एक त्रिभुज के शीर्षलंब में दस प्रतिशत की वृद्धि की गई हो जबकि उसके क्षेत्रफल को अपरिवर्तित रखा हो तो इसके संगत आधार में कितने की कमी होगी बताइए। चलिए दस प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है तो दस गुणा दस आ जाएगा और बढ़ोतरी की है तो एक बटे एक सौ दस आ जाएगा, यानी कि जीरो से ये जीरो कट जाएगा, सौ बटे ग्यारह आ जाएगा। और सौ बटे ग्यारह को कैसे लिख सकते हैं साथियों, ग्यारह एकम ग्यारह, ये निन्यानवे, ग्यारह एकम ग्यारह तो हो नहीं सकता, ग्यारह नीम निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है ना, ग्यारह नीम निन्यानवे हो जाएगा। अब कितना बचेगा साथियों, एक बचेगा, वो एक यहाँ पर आ जाएगा, तो कुल मिला के नौ सही एक बटे ग्यारह प्रतिशत आपका राइट आंसर हो जाएगा। दो अंकों की यानी कि दो अंकीय संख्याओं का योगफल की जो बात की गई है साथियों वो कितनी है, यानी कि दो अंकों की संख्याओं का योगफल एक सौ बत्तीस है। यदि उन दोनों संख्याओं का मासा ग्यारह है तो संख्याएं बताइए क्या होंगी। संख्याएं पचपन सतहत्तर होंगी, चौवालीस अट्ठासी होंगी, तैंतीस निन्यानवे होंगी या बाईस एक सौ दस होंगी। देखिए अगर साथियों मान लेते हैं संख्याएं वो पचपन और सतहत्तर है तो क्या पचपन और सतहत्तर को योगफल करेंगे क्या एक सौ बत्तीस बनेगा? देख लीजिए साथियों एक सौ बत्तीस बन रहा है क्या, तो यहाँ पर दो आ जाएगा, यहाँ पर साथियों तेरह आ जाएगा, बिल्कुल एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस बन रहा है। लेकिन क्या इनका मासा एक सौ ग्यारह होगा साथियों, ये भी एक बार देख लीजिए। क्या महत्तम समापवर्तक क्या ग्यारह होगा, ग्यारह से कट करेंगे ग्यारह पंजे पचपन हो जाएगा, ग्यारह सत्तर सतहत्तर हो जाएगा। मासा में एक्स्ट्रा नहीं कट करते, अगर यहाँ पर दस होता ना तो पाँच ले लेते, बाकी अब एक अलग नंबर नहीं लेंगे, ठीक है ना। लासा कहा जाता तो इसको हम पाँच और उसके बाद सात से कट कर सकते थे। तो ये तो दोनों कंडीशन बिल्कुल साथियों सही हो रही, इसलिए वो दो ऐसे संख्याएं पचपन और सतहत्तर हैं जिनका अगर योगफल करोगे तो एक सौ बत्तीस आएगा और अगर इनका मासा निकालोगे तो ग्यारह आएगा, बाकी बी से नहीं आएगा, सी से नहीं आएगा और डी से भी नहीं आएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए बताइए राइट आंसर क्या होगा बताइए। दस वर्ष पहले सचिन की आयु अरुण की आयु से दो गुनी थी, यदि दस वर्ष बाद सचिन की आयु चालीस वर्ष हो जाती है तो अरुण की वर्तमान आयु क्या है। देखिए दस वर्ष पहले की बात चल रही है, सचिन की आयु और अरुण की आयु, सचिन की आयु जो है ना वो अरुण की आयु से दोगुनी है, तो अगर इसकी टू एक्स आयु है तो इसकी एक्स है। अच्छा ये दस साल पहले की आयु है, वर्तमान समय की, वर्तमान समय की अगर आयु की बात करें तो वर्तमान समय की आयु इसकी ये बनेगी टू एक्स प्लस दस और एक्स प्लस दस, ठीक है ना। ये एक्स हो गया अरुण की आयु, ये आ, आ, किसकी है, सचिन की आयु है, तो दस दस प्लस कर दिया यानी कि वर्तमान की आयु बन जाती है। उसके बाद कहा गया है कि यदि दस वर्ष बाद सचिन की आयु चालीस हो जाती है, अच्छा सचिन कहाँ, सचिन ये है, सचिन ये है, दस वर्ष बाद अगर किसकी कितनी हो जाती है, चालीस हो जाती है, ये तो वर्तमान है। अगर हम इसमें दस वर्ष और जोड़ दें, जैसा कि इसमें कहा गया है कि दस वर्ष बाद सचिन की आयु कितनी हो जाती है, चालीस हो जाती है, तो साथियों इसको एक बार कैलकुलेट करा लो और एक्स का मान निकाल लो। जब एक्स का मान निकल आएगा तो अरुण की आयु आपको बहुत आराम से मालूम पड़ जाएगी। तो टू एक्स प्लस ट्वेंटी, क्या टू एक्स प्लस ट्वेंटी बराबर क्या है साथियों, फोर्टी है।
टू एक्स की अगर बात करें बराबर फोर्टी माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, फोर्टी माइनस ट्वेंटी हो गया, यानी कि एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये आपका ट्वेंटी हो जाएगा, अपॉन में टू आ जाएगा, तो एक्स का वैल्यू निकलेगी साथियों वो दस निकलेगी। तो मैं कह सकता हूँ अरुण की आयु साथियों एक्स थी और एक्स का मान दस है, और टू एक्स यानी कि इसकी आयु सचिन की आयु कितने निकलेगी, बीस निकलेगी। तो कुल मिला के साथियों आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, यानी कि साथियों दस आपका ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा एक सेकेंड, यहां पर अगर साथियों बात करते हैं तो अरुण की वर्तमान आयु क्या है। अब एक बात यहां पर आपने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी, यहां पर ये 10 वर्ष पहले की आयु है, ये भी अरुण की 10 वर्ष पहले की आयु है और ये भी 10 वर्ष पहले की आयु है। कहा गया था ना 10 वर्ष पहले सचिन की आयु अरुण की आयु से दो गुनी थी, तो अगर वर्तमान आयु निकालना है तो इसमें हमें 10 और जोड़ना पड़ेगा, तो 20 साल कुल मिला के आएगी ये साथियों। ये जो मैंने निकाला है ना अरुण की आयु साथियों 20 वर्ष आएगी और इसकी आयु जो निकलेगी ना साथियों वो 20 निकलेगी और 10 वर्ष हमें एक्स्ट्रा करना होगा वर्तमान के लिए, तो इसकी 30 बैठेगी। तो कुल मिला के आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बताइए कि कोई व्यक्ति एक साइकिल 1400 में खरीदता है, उसे 15% की हानि पर बेचता है, तो उसको कितने रुपए में बेचता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो 1400 का 85% निकाल लीजिए साथियों, 15% कम करेंगे ना 100 में से, तो 85% निकाल लीजिए। 85 की गुणा साथियों 14 से कर लीजिए, क्या चार पंजे बीस हो जाएंगे आपके, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएंगे तो चौंतीस आ जाएंगे और यहाँ पर साथियों पचासी आ जाएंगे, जीरो आ जाएगा, नौ आ जाएगा साथियों और ग्यारह आ जाएगा, यानी कि ग्यारह सौ नब्बे साथियों आपका साइकिल का विक्रय मूल्य हो जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देते चलिए देखिए यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक अंडर रूट की कमी है। अब सवाल पूरा हो गया, इसका मान आपसे कुल मिलाकर क्या किया जा रहा है, पूछा जा रहा है साथियों, बताइए। चलिए देखिए यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं तो ये किसका आपको स्क्वायर लग रहा है, ये 21 का स्क्वायर लग रहा है। यानी कि साथियों अगर, अगर साथियों यहाँ पर बात करें साथियों, देखिए तो इसको करने का साथियों आसान तरीका क्या है, देखिए अब यहाँ पर अगर साथियों बात करते हैं इसको हम कुछ इस प्रकार से साथियों लिख सकते हैं। क्या इसको हम कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल लिख सकते हैं साथियों। यहाँ पर तीन नंबर के बाद पॉइंट है, तीन नंबर के बाद पॉइंट है, तो जब एक हो गई है ना तो छह नंबर के बाद पॉइंट आ जाएगा और बिल्कुल साथियों छह नंबर के बाद ही पॉइंट है। तो साथियों एक यहाँ पर ये वाला पॉइंट जीरो इक्कीस बाहर आ जाएगा और यही आपका साथियों राइट आंसर हो जाएगा। और ऐसा कौन से ऑप्शन में है? ऐसा है ऑप्शन नंबर सी में। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है साथियों, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। यानी कि जीरो पॉइंट एक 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 बराबर एक बटे नौ है तो जीरो पॉइंट चार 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 बराबर क्या होगा। देखिए ये चार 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 मतलब उसके बाद भी है, तो अगर हम इसमें से चार साथियों क्या करते हैं कॉमन ले लेते हैं और यहाँ पर क्या हो जाएगा साथियों जीरो पॉइंट एक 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 और ऐसे करके कुल मिला के हो जाएगा। अच्छा यहाँ पर इसकी वैल्यू आपको दे रखी है एक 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 पॉइंट एक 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 की वैल्यू एक बटे नौ है, तो चार गुणा एक बटे नौ आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर चार बटे नौ आ जाएगा। तो कुल मिला के चार बटे नौ ही आपका क्या राइट आंसर होगा साथियों? तो बिल्कुल चार बटे नौ ही आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। किसी संख्या के वर्ग का तीन बटे पाँच जो है ना, वो तीन बटे पाँच कितना है? तीन बटे पाँच जो है वो कितना है? एक सौ छब्बीस पॉइंट एक पाँच है। ये अलग है एक सौ छब्बीस पॉइंट एक पाँच और तीन बटे पाँच अलग है, तो वो संख्या क्या होगी? तो इसको साथियों सॉल्यूशन करके आप आंसर मुझे बताइएगा, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो कुल मिला के साथियों ये क्वेश्चंस आपने देखे जो SSC GD के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरा मानना है साथियों आपने बहुत शानदार तरीके से इस क्लास को देखा होगा। एक प्यारे से कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि क्लास आपको साथियों कैसी लगी। अगर इसमें कुछ कमी है तो नेक्स्ट वीडियो में मैं वो मैं दूर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और आप ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा साथियों। क्लास को शेयर कर दीजिएगा, क्लास को लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद साथियों।